Hello viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं shakkarpara recipe. तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। शक्करपारे बनाने के लिए हमने 2 कप मैदा लिया है। आप यहाँ पर 1 कप मैदा और 1 कप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। और इसमें हम ऐड कर देंगे 1 कप पिसी हुई चीनी। मैदे के साथ पहले चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसमें आधे कप से थोड़ा कम घी ऐड करेंगे, यानी कि हमने यहाँ पर मोइन के लिए 1/3 कप पिघला हुआ घी लिया है। तो आप भी यहाँ पर पिघले हुए घी का इस्तेमाल कीजिएगा। आप यहाँ पर मोइन के लिए तेल या तो फिर डालडा घी भी ऐड कर सकते हैं। और साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों की मदद से मसलते हुए हमें मोइन को आटे के साथ अच्छे से मिक्स करना है। अब हमने इसमें जो मोइन ऐड किया है उसकी क्वांटिटी परफेक्ट है कि नहीं वो चेक करने के लिए हम इस तरह से इसकी मुट्ठी बनाकर देखेंगे। आटा इस तरह से बाइंड हो जाता है, इसका मतलब ये है कि इसमें हमने जो घी ऐड किया है उसकी क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसका आटा लगाने के लिए हम इसमें दूध ऐड करेंगे। थोड़ा-थोड़ा करके दूध ऐड करते जाएंगे और इसका हमें सख्त आटा लगाना है। आटे को हम ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमने इसका सख्त आटा लगाकर तैयार कर लिया। और इस आटे को लगाने के लिए हमने 1 कप दूध लिया था, जिसमें से हमने सिर्फ आधे कप दूध का इस्तेमाल किया है। और अब हम इसे कवर करके 1 घंटे के लिए रख देंगे। तो इस आटे को रखे हुए 1 घंटा हो चुका है। अब शक्करपारे बनाने से पहले हम इस आटे को हाथों की मदद से अच्छे से मसल लेंगे। जो आटा लगाकर तैयार किया है उसमें से हम बड़ी साइज़ की लोई बनाएंगे और इसे अच्छे से रोल कर लेंगे। क्योंकि हमने आटा सख्त लगाया है तो इसे बेलने में थोड़ी मुश्किल ज़रूर होगी, लेकिन इससे शक्करपारे बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे और खाने में भी क्रंची लगेंगे।
रोटी को हम थोड़ा मोटा बेल कर तैयार करेंगे, ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे। और इसकी जो किनारियाँ हैं वो फटी हुई है तो उसे हम पहले अलग कर लेंगे। हमने इसकी किनारियों को अलग कर लिया। अब हम इसे शक्करपारे का शेप देंगे। आप अपनी पसंद से कोई सा भी शेप इसे दे सकते हैं। हम स्क्वायर शेप में इसे कट कर रहे हैं। हमने जो शक्करपारे कट करके रखे हैं इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए डो में से इसी तरह शक्करपारे बनाएंगे। ये देखिए, हमें इनकी थिकनेस को कुछ इस तरह रखना है। इनको फ्राई करने के लिए हमने तेल गरम किया है, लेकिन एक बात का ध्यान रखेंगे कि तेल हल्का गरम होना चाहिए। तेल को हम ज़्यादा गरम नहीं रखेंगे। एक एक करके इसमें शक्करपारे ऐड करते जाएंगे और लो फ्लेम पर इन्हें फ्राई करेंगे। इन्हें फ्राई करते वक्त हम गैस की फ्लेम को लो रखेंगे और ब्राउन होने तक हमें इनको फ्राई करना है। अगर आपने इनको फ्राई करने में थोड़ी हड़बड़ी कर ली, यानी कि इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लिया, तो ये अच्छे से फ्राई तो हो जाएंगे, लेकिन बाद में ये खस्ता और क्रिस्पी नहीं लगेंगे। लो फ्लेम पर ब्राउन होने तक इनको फ्राई करेंगे। और जब हम इनको तेल में से निकाल रहे हों तो निकालने से पहले 30 से 35 सेकंड के लिए आप गैस की फ्लेम को हाई कर दीजिएगा, ताकि इसमें थोड़ा सा क्रंचीनेस आ जाए। और बाकी के शक्करपारों को हम इसी तरह फ्राई करेंगे। तो खाने के लिए तैयार है शक्करपारे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika india ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।